Hey guys, Neeraj and watching Qtricks 2.0. Yes, finally सबसे पहले आप सभी को टीचर्स डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। और फाइनली uttarakhand deled प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए प्रैक्टिस सीरीज़ रिलीज़ हमने कर दी है, है ना, जिसमें आपको अप्रॉक्सीमेटली 20,000 के आसपास क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं पूरा ओवरव्यू छोटे से आने वाले 5 से 7 मिनट में आपको पूरा ओवरव्यू दूंगा इसका, ठीक है, कि कैसे आपको क्या करना है, क्या क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। तो सबसे पहले ज़्यादा देरी ना करते हुए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। प्रैक्टिस सीरीज़ क्या है? प्रैक्टिस सीरीज़ बेसिकली एक नया कंसेप्ट है जिसमें जो आपकी बुक होती है, बेसिकली हम लोगों ने बुक को फिजिकल फॉर्म में ना बनाकर आपके लिए डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया है, जिससे आपकी प्रिपरेशन को और भी हम लोग ज़्यादा एनहेंस कर सकें, राइट। जैसे कि आ, हमारे पास चार सब्जेक्ट हैं, Maths है, Reasoning है, Teaching एप्टीट्यूड है और GK/GS है। अगर मैं Maths की बात करता हूँ तो अगर हम बुक को आपका फिजिकल फॉर्म में बनाते हैं या आप कुछ बुक परचेस करते हैं तो उसमें डेफिनेटली आपको ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, है ना। एक बुक अगर आप परचेस करेंगे, अगर हम भी बनाते हैं आपके लिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक टॉपिक में हम लोग 25 या 30 क्वेश्चन दे सकते हैं। लेकिन प्रैक्टिस सीरीज़ में आपको एक टॉपिक में, Maths के एक टॉपिक में कम से कम आपको 150 से लेकर 200 या उससे भी ज़्यादा क्वेश्चन मिल सकते हैं, राइट। उसी तरह GK/GS, GK/GS हम लोगों के लिए याद कर पाना बहुत मुश्किल होता है, हम सबको पता है। GK/GS में जो आपका Teaching एप्टीट्यूड है और जो GK/GS है, अगर आप उसको किसी भी बुक से पढ़ रहे हैं तो वो अच्छी बात है, लेकिन उसमें लर्निंग पावर बहुत ज़्यादा स्पीड से नहीं हो पाती है। इस समय हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो इन जो टाइम है, टाइम कंजम्पशन कम हो और आउटपुट ज़्यादा हो। तो जो GK/GS है वो आपको यहाँ पे एमसीक्यू के फॉर्मेट में ढेर सारे दिए जा रहे हैं, जिसको आप बार बार अटेम्प्ट करके जो है अपनी GK/GS को बहुत अच्छा कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपको 30 क्वेश्चंस का एक सेट दिया हुआ है किसी एक टॉपिक का, उन 30 क्वेश्चंस के सेट में जो आपको आता है उसको करिए, बाकी स्किप कर दीजिए, फिर आंसर्स को देख लीजिए और फिर अगेन उसको जो है आप अटेम्प्ट करिए। तो ऐसे अगर आप 2-3 बार अटेम्प्ट करेंगे तो मुझे लगता है कि आ, सिर्फ 15 से 20 मिनट के आपके 50 क्वेश्चंस या 30 क्वेश्चंस रेडी हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस सीरीज में फायदा होगा। तो इसीलिए फिजिकल फॉर्मेट की जो बुक है उसको हमने डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने का डिसीजन लिया था और प्रैक्टिस सीरीज आपके सामने है। 20,000 से ज़्यादा क्वेश्चंस की आपकी डी.el.ed की प्रैक्टिस सीरीज अवेलेबल है। ये सारे क्वेश्चंस एक साथ आपको नहीं मिलेंगे, कुछ आपके अवेलेबल हैं अभी और डेली जो है क्वेश्चंस आपके ऐड होते रहेंगे आपके प्रैक्टिस सीरीज में, क्योंकि एक साथ आपको देंगे तो आपको भी वो बर्डन फील होगा, धीरे धीरे आपके ऐड होते रहेंगे, राइट। Maths में हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको वीडियो सोल्यूशन दें, कुछ चीज़ों का वीडियो सोल्यूशन हम ऐड कर चुके हैं और कुछ काम धीरे धीरे करेंगे और कर रहे हैं, राइट। Reasoning में आपको हैंड रिटन सोल्यूशन मिल रहा है। अपार्ट ऑफ that आपका जो Teaching है और जो GK है उसमें आपका अभी कोई सोल्यूशन नहीं है, उसमें सोल्यूशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो थ्योरेटिकल की डिमांड बहुत ज़्यादा अभी नहीं करता है। एग्जाम टाइम कम है, एमसीक्यू के फॉर्मेट में ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। और प्रैक्टिस सीरीज को आपको कैसे क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। कहाँ जाना है आपको? आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको सबसे पहले जब आप प्ले स्टोर पे जाएंगे तो आपको ऐप सर्च करनी है Qtricks एजुकेशन, आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा Qtricks एजुकेशन। आप ऐप इंस्टॉल करेंगे। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको जो ओवरव्यू दिखेगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। अगर क्योंकि आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर योरसेल्फ पे क्लिक करना है, नीचे जो आपको पर्पल कलर में दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है और रजिस्टर योरसेल्फ पे क्लिक करने के बाद आपको आ, अपनी डिटेल्स भरनी है। आपको अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर आपको वही भरना है जो आपके व्हाट्सएप में है, और फिर आपको कैटेगरी, कैटेगरी में आपको सिर्फ अभी Uttarakhand D.el.ed मिलेगा, एंड देन पासवर्ड आपको अब डाल देना है और देन रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते ही आपके व्हाट्सएप पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप उसमें अपने ऐप में डालेंगे और फिर अपना लॉगिन आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आप कहाँ आएंगे, आप उत्तराखंड इस ओवरव्यू पे पहुंच जाएंगे और सबसे नीचे आपको दिख रहा है वहाँ पे सबसे पहले अपकमिंग एग्जाम में Uttarakhand D.el.ed आपको दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप सीधे पहुंच जाएंगे इस पेज पे Uttarakhand D.el.ed 2024। खरीदने से पहले, परचेज करने से पहले आपको हर सेट में एक एक सेट फ्री मिला हुआ है, उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। प्रॉपरली अटेम्प्ट करिए, इसको ओपन करिए और अटेम्प्ट करिए, फ्री में आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसको अटेम्प्ट करने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तभी परचेस करिए, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैंने आपको वादा किया है कि D.el.ed के एग्जाम के एक दिन पहले तक भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, वहां से अभी आपकी प्रिपरेशन हो सकती है। लेकिन अगर आप इनहेंस करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं। करने के बाद फिर आप नेक्स्ट पेज पर जाएंगे जहां पे आपको आ, सारे आपके चैप्टर्स मिल जाएंगे। Quantitative aptitude, Uttarakhand GK, general knowledge, reasoning, teaching aptitude, ये सब आपको मिल जाएगा। इसमें आप जाके अपने हिसाब से अपने सेट्स आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। आपको एक ओवरव्यू दिखा देता हूं कि जो आपका एग्जाम होगा वो हिंदी और इंग्लिश में आपका क्वेश्चन होगा। हिंदी इंग्लिश आप दोनों ही लैंग्वेज में दे सकते हैं अपने क्वेश्चन को। वर्तमान में जैसे भारतीय संविधान की कुल जनसूची, ये आपका हिंदी में है और इंस्टेंटली आप क्वेश्चन को इंग्लिश में भी चेंज कर सकते हैं। How many schedules are there in the Indian constitution of at present. ठीक है, इस वीडियो को ज़्यादा लंबा करने का कोई मतलब नहीं है। मैं आपसे बार बार वही कह रहा हूँ कि आपके लिए कुछ सेट्स फ्री में अवेलेबल हैं, पहले उनको आप दे दीजिए, उसके बाद ही जो है आप जो है आगे बढ़िएगा, आगे उसको करिएगा। ठीक है, होपफुली एक वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है तो बहुत ज़्यादा लंबा बनाने का कोई मतलब है नहीं, टू द पॉइंट हम लोग बात करते हैं और इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। All the best to everyone. इस बार D.el.ed में Qtricks 2.0 बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, ऐसी हमारी इच्छा भी है और आप लोगों की मेहनत आप कर रहे हैं वो चीज़ हम देख पा रहे हैं, बहुत अच्छा हम लोग रिजल्ट देने वाले हैं हम सब मिलके। Thank you so much for watching. App install करिए और प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। Thank you so much.